नमस्कार मित्रों, मैं भरत राणेजा अपने ज्योतिष प्रोग्राम में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मित्रों, आज हम बात करेंगे मेष लग्न की कुंडली में नीच भंग राजयोग के बारे में। मित्रों, मेष लग्न की कुंडली में लग्नेश होते हैं मंगल, यानी एक नंबर यानी मेष राशि, मेष राशि के स्वामी होते हैं मंगल। अब मंगल जन्म कुंडली में चौथे भाव में विराजमान हो जाएंगे। यहाँ पर चौथे भाव में जहाँ पर चार नंबर लिखा है, चार नंबर यानी कर्क राशि। अब कर्क राशि में मंगल ग्रह विराजमान हो जाएंगे तो ऐसे में मंगल की कर्क राशि जो है वो नीच राशि होती है। कर्क राशि में मंगल होते हैं तो मंगल नीच के कहलाते हैं। अब यहाँ पर मंगल ग्रह का नीच प्रभाव जो ग्रह कम करेंगे वही ग्रह इस कुंडली में नीच भंग राजयोग बनाएंगे। तो मंगल ग्रह यहाँ पर चार नंबर में बैठकर नीच के हो गए। अब आपको देखना है कि इनका neechbhang कौन करेगा। तो मित्रों, इस भाव का स्वामी कौन है? जिस भाव में ग्रह अपनी नीच राशि में होता है, आपको देखना है उस भाव का स्वामी कौन है। तो यहाँ पर चार नंबर लिखा है, तो चार नंबर के स्वामी कौन होते हैं? कर्क राशि के स्वामी होते हैं चंद्रमा। अब आपको देखना है कि चंद्रमा अगर इसी भाव में है, जिस भाव में ग्रह नीच का होकर बैठा है उसी भाव में चंद्रमा है, तो ऐसे में इसका ये नीच भंग हो जाएगा। चंद्रमा अगर मंगल के साथ में होंगे तो यहाँ पर नीच भंग योग बनाएंगे चंद्रमा। इसके बाद बात करते हैं इस भाव का स्वामी अगर इसी भाव पर सातवीं दृष्टि करे, अपनी पूर्ण दृष्टि इस भाव पर करे, यानी चंद्रमा यहाँ पर बैठे होंगे तो अपनी सातवीं दृष्टि अपने भाव पर करेंगे। तो अपने भाव पर दृष्टि चंद्रमा की होगी तो अपने भाव में किसी भी तरह का अशुभ प्रभाव नहीं होने देंगे, यानी अशुभ फल अपने भाव पर किसी भी ग्रह का नहीं होने देंगे। तो ऐसे में यहाँ पर मंगल का नीच भंग हो जाएगा। इसके बाद तीसरा पॉइंट जो है कि इस भाव में यानी चार नंबर में कौन सा ग्रह उच्च का होता है। तो कर्क राशि में गुरु ग्रह उच्च के होते हैं। तो चंद्रमा यहाँ पर नहीं हो, यहाँ पर नहीं हो, और यहाँ पर चौथे भाव में चंद्रमा नहीं होकर गुरु हो, तो गुरु यहाँ पर उच्च के होते हैं। तो उच्च के ग्रह के साथ में मंगल जो है नीच ग्रह है, तो गुरु मंगल के साथ में बैठकर उच्च का हो जाता है। कर्क राशि में गुरु जो है वो उच्च का हो जाता है, तो मंगल के साथ में बैठेगा तो ऐसे में मंगल का नीच भंग होगा। समझ गए मित्रों? जिस ग्रह के साथ में, यानी जिस ग्रह के साथ में जो ग्रह अपनी नीच राशि में बैठा है उसके साथ उच्च का ग्रह हो तो ऐसे में उस ग्रह का नीच भंग हो जाएगा। तो ये हो गया तीसरा पॉइंट। इसके बाद बात करते हैं चौथी बात कि इस राशि का स्वामी, जिस राशि में एक ग्रह नीच का हो रहा है, तो इस राशि का स्वामी चंद्रमा अपने उच्च राशि में होगा, तो ऐसे में भी इस ग्रह का नीच भंग हो जाएगा। तो इस राशि में, इस राशि का स्वामी होता है चंद्रमा, और चंद्रमा होता है वृषभ राशि में उच्च का। तो चंद्रमा यहाँ पर बैठे होंगे तो भी इसका मंगल का neechbhang हो जाएगा। तो मित्रों, अगर मेष लग्न की आपकी कुंडली है और आपकी कुंडली में अगर मंगल ग्रह चौथे भाव में बैठे हैं तो आपकी जन्म कुंडली में मंगल ग्रह जो है वो नीच के हैं। तो इस तरह से चंद्रमा अगर आपकी जन्म कुंडली में दूसरे भाव में हो, चौथे भाव में हो या फिर जन्म कुंडली में दसवें भाव में हो तो चंद्रमा neechbhang करेंगे। और अगर गुरु अगर चौथे भाव में है मंगल के साथ में तो भी इस तरह मंगल का neechbhang होगा। तो मित्रों, ये थी मेष लग्न में मंगल के नीच भंग योग के बारे में जानकारी जो मैंने आपको दी। मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अवश्य पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करना, अपने मित्रों के साथ शेयर करना। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।